सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे नीति वचन। कबीरदास जी द्वारा रचित नीति वचन प्रेरणादायक दोहों में से एक हैं। हमारे जीवन की राह को आसान करते हैं। पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। अर्थात कबीरदास जी कहते हैं कि बड़ी बड़ी पुस्तकें पढ़कर संसार में कितने ही लोग मृत्यु तक पहुँच गए और सभी विद्वान ना हो सके। कबीरदास जी मानते हैं कि यदि कोई प्रेम या प्यार के केवल ढाई अक्षर ही अच्छी तरह से पढ़ ले, अर्थात प्यार का वास्तविक रूप पहचान ले, तो वही सच्चा ज्ञानी होता है। प्रेम न बाड़ी उपजे, प्रेम न हाट विकान, जो घट प्रेम न संचरे, सो घट जान मसान। कबीरदास जी कहते हैं कि प्रेम न खेतों में पैदा होता है, न बाजारों में बिकता है, यह तो स्वयं मनुष्य के अंदर उत्पन्न होता है। जिसके अंदर प्रेम की भावना नहीं है, वो इंसान पशु के समान विचरण करता रहता है। सोना सज्जन साधुजन टूटे जुड़े सो बार, दुर्जन कुंभ कुम्हार के एक ही धका दरार। अर्थात कबीरदास जी कहते हैं कि अगर सोने को सौ बार भी तोड़ा जाए तो भी उसे फिर जोड़ा जा सकता है। इसी तरह भले मनुष्य भले ही हर अवस्था में भले ही रहते हैं, इसके विपरीत जो दुष्ट लोग होते हैं वो कुम्हार के घड़े की तरह होते हैं, जो एक बार टूटने पर दोबारा कभी नहीं जुड़ता। जहाँ दया तहाँ धर्म है, जहाँ लोभ तहाँ पाप, जहाँ क्रोध तहाँ काल है, जहाँ क्षमा तहाँ आप। कबीरदास जी कहते हैं जहाँ प्रेम है, जहाँ दया है, वहाँ धर्म है, जहाँ लोभ है वहाँ पाप है, जहाँ क्रोध है वहाँ पर काल अर्थात मृत्यु है, और जहाँ पर मनुष्य के अंदर क्षमा की भावना होती है वहाँ पर ईश्वर का वास होता है। दस द्वारे का पिंजरा तामे पंछी मौन, रहवे को अचरज नहीं गए अचंभा कौन। कबीरदास जी कहते हैं कि दस दरवाजे का पिंजरा होने पर भी उसमें पंछी मौन रहता है, अर्थात हमारा शरीर एक पिंजरे के समान है, आत्मा इस पिंजरे का पंछी है जो दस द्वार होने पर भी उसमें मौन पड़ा रहता है।
मन के मते न चालिए, मन के मते अनेक, जो मन पर असवार है सो साधु कोई एक। कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य को मन के अनुसार नहीं चलना चाहिए, क्योंकि मन के अनुसार अनेक विचार होते हैं, मन के विचार अलग अलग होते हैं। जो मनुष्य मन के नियंत्रण में नहीं रहता, ऐसे सैकड़ों में से एक ही होता है। मनुष्य को अपने मन के अनुसार नहीं चलना चाहिए, बल्कि मन को अपने अनुसार चलाना चाहिए। काबा फिरी काशी भया, राम ही भया रहीम, मोट चून मैदा भया, बैठे कबीरा जीम। कबीरदास जी कहते कबीर ईश्वर का सच्चा ज्ञान होने पर काबा काशी हो जाता है है ना? और राम रहीम बन जाते हैं। अर्थात मतभेद के मोटे आटे को छानकर मैदा बन जाने पर, यानी भगवान का सच्चा ज्ञान हो जाने पर उस मैदे का भोजन करो, यानी भगवान का स्मरण करो। ऊँचे कुल का जन्म या जे करनी ऊंचन होए, सुवर्ण कलश सुरा मरा साधु निंदा सोए। यदि कोई मनुष्य चाहे कितना ही ऊंचे कुल में जन्म क्यों ना ले ले, उसके कर्म अगर निम्न है, उसका व्यवहार निम्न है, तो संसार उसकी निंदा करता है। जिस प्रकार से कलश चाहे सोने का ही क्यों ना बना हो, यदि उसमें शराब भरी होती है तो सज्जन लोग उसकी निंदा ही करते हैं। धन्यवाद।